हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम चैप्टर ट्वेल्व घातांक और घात प्रश्नावली 12.1 से क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करने से पहले हम घातांक के कुछ नियम समझेंगे। तो देखिए, जैसे कि यहाँ लिखा है दस की चार, इससे हम दस की घात चार पढ़ते हैं। यहाँ पर दस आधार है और चार घातांक है, तो इसे हम कैसे पढ़ेंगे? हम इसे दस की घात चार इस तरह से पढ़ते हैं। यहाँ पर ये जो दस है ये आधार है और चार घातांक है। यहाँ पर दस की घात क्या है? चार। घातांक के नियम। अब हम घातांक के नियम पढ़ेंगे। सबसे पहला नियम देखिए क्या है, ए की घात m गुणा ए की घात n बराबर ए की घात m प्लस एन। देखिए इस नियम से हमें ये पता चलता है कि गुणा करते समय जब आधार एक जैसे हों तो उनकी घातें जुड़ जाती हैं। यहाँ पर देखिए आधार एक जैसे, यहाँ भी ए है और यहाँ भी ए, ठीक है, और इनके बीच में क्या है, गुणा का निशान, यानी ये दोनों जो है गुणा हो रहे हैं। तो गुणा करते समय जब आधार एक जैसे हैं तो इनकी घातें जुड़ जाएंगी, यानी इनकी घात क्या है, एम और एन, तो इनकी घात जुड़ जाएगी, क्या आएगा, एम प्लस एन। अब इसे एक उदाहरण से समझिए, जैसे कि देखिए दिया गया है पाँच की घात दो गुणा पाँच की घात आठ, तो किसके बराबर होगा? तो देखिए यहाँ पर आधार एक जैसे, यहाँ भी पाँच है और यहाँ भी पाँच है, इनके बीच में क्या है, गुणा का निशान है। तो गुणा करते समय जब आधार एक जैसे तो इनकी घातें जुड़ जाती हैं, इसकी घात क्या है दो और इसकी घात क्या है आठ, तो इन दोनों की घातें जो है जुड़ जाएंगी। तो पाँच, ठीक है, फिर क्या एम प्लस एन, यानी घातें जो है जुड़ जाएंगी, तो दो प्लस आठ क्या आया, पाँच की घात दस। तो देखिए गुणा करते समय जब आधार एक जैसे हो तो घातें जुड़ जाएंगी, तो क्या आया, पाँच की घात दस। दूसरा नियम देखिए क्या है, ए की घात m भाग ए की घात n बराबर ए की घात m माइनस एन। अब इस नियम से हमें ये पता चलता है कि भाग करते समय जब आधार एक जैसे हों तो घातें जो है वो माइनस हो जाती हैं। तो देखिए यहाँ पर इनके बीच में भाग का निशान है, ठीक है, और आधार जो है एक जैसे, यहाँ भी ए है यहाँ भी, इसकी घात m है और इसकी घात n है, तो आधार एक जैसे हैं, भाग और इनके बीच में भाग का निशान है, तो घातें जो है माइनस हो जाएंगी, यानी m माइनस एन। तो अब इसे एक उदाहरण से समझिए, जैसे कि दिया नौ की घात दस भाग नौ की घात आठ, तो ये किसके बराबर होगा? तो देखिए इनके बीच में भाग का निशान है और आधार जो है एक जैसे, यहाँ भी नौ है यहाँ भी नौ, तो इनकी घातें जो है माइनस हो जाएंगी। तो देखिए नौ, अब इनकी घात माइनस हो जाएंगी, घात क्या इसकी दस है और इसकी आठ, तो दस माइनस आठ, तो नौ की घात क्या आएगा, दस में से आठ माइनस करा क्या आया, दो, तो नौ की घात दो। तीसरा नियम देखिए क्या है, ए की घात m और इसकी घात n बराबर ए की घात एम एन। तो देखिए इससे हमें ये पता चल रहा है कि जब इस तरह से हो ए की घात m और इस सारे की घात n हो तो घात को घात से गुणा कर देंगे, तो m को n से गुणा करेंगे क्या आएगा, एम एन। अब इसे एक उदाहरण से समझिए, देखिए क्या दिया, दो की घात तीन और इस सारे की घात क्या है, दो, तो इसे कैसे लिखेंगे, घात को घात से गुणा कर देंगे, तो दो आधार एक्स ही रहेगा, घात को घात से गुणा करेंगे, तीन को दो से गुणा करेंगे क्या आएगा, तीन दूनी छः, तो क्या आया? दो की घात छः। चौथा नियम देखिए क्या है, ए की घात माइनस एम बराबर एक बटे ए की घात एम। देखिए इससे हमें पता चल रहा है कि जब आधार की घात माइनस में हो, यानी जब घात माइनस में दी गई हो तो उसे प्लस करने के लिए हम क्या करेंगे, उसे ऐसे लिखेंगे एक बटे ए की घात एम, उसे एक के बटे में लिख लेंगे तो वो घात प्लस की हो जाएगी। अब जैसे उदाहरण देखिए, पाँच की घात माइनस तीन, यहाँ क्या है, इसकी घात माइनस में है, तो इसे प्लस करने के लिए इसे हम कैसे लिखेंगे, एक बटे में पाँच की घात तीन। तो देखिए इसे हमने एक के बटे में लिख लिया तो घात प्लस की हो जाएगी। ठीक है, अब फिफ्थ पार्ट देखिए, सॉरी फिफ्थ नियम देखिए, ए की घात एम गुणा बी की घात एम बराबर ए बी की घात एम। तो देखिए यहाँ पर इस नियम से हमें पता चलता है, देखिए यहाँ आधार जो है अलग अलग है पर इनकी घात जो है एक जैसी है, दोनों की ही घात क्या है, एम है। तो जब ऐसा हो कि आधार जो है अलग अलग हो और घात एक जैसी हो तो आधार को गुणा कर देंगे। तो देखिए ए को बी से गुणा करा क्या आया, ए बी, और इस सारे की घात क्या हो जाएगी, एम, क्योंकि दोनों की घात एक जैसी है। तो आधार को आधार से गुणा करा क्या आया, ए बी, और घात क्या हो जाएगी इसकी, एम। अब देखिए सिक्स्थ नियम क्या है, सिक्स्थ नियम ये है कि जीरो को छोड़कर अगर आधार कुछ भी हो और उसकी घात अगर जीरो है तो वो किसके बराबर होगा, वो एक के बराबर होगा। जैसे कि देखिए यहाँ पर ए की घात जीरो है, आधार क्या है यहाँ पर ए, और इसकी घात क्या है जीरो, तो ये किसके बराबर होगा, एक के बराबर। बस आधार जो है जीरो नहीं होना चाहिए, जीरो को छोड़कर आधार कुछ भी हो सकता है। जैसे कि अब यहाँ पर देखिए जीरो को छोड़कर आधार क्या है दस और इसकी घात क्या है जीरो, तो अगर आधार की घात जीरो है तो किसके बराबर होगा, एक के बराबर। आधार कुछ भी हो बस जीरो नहीं होना चाहिए। ऐसी देखिए पिचहत्तर की घात जीरो है, ठीक है, तो पिचहत्तर की घात जीरो किसके बराबर होगा, एक के बराबर। इसी तरह ए की घात जीरो, अब यहाँ पर ये देखिए कैपिटल ए है, ए की घात जीरो ये भी किसके बराबर होगा, एक के बराबर होगा। ऐसी बी की घात जीरो तो वो भी एक के बराबर होगा, डी की घात जीरो वो भी एक के बराबर होगा। बस आधार जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब सेवन्थ नियम देखिए क्या है, ए की घात एम बटे बी की घात एम बराबर, इसे हम कैसे लिखेंगे, ए बटे बी और इस सारे की घात एम। देखिए इन दोनों की घात क्या है, एम है, तो मैं इसे ऐसे लिख सकती हूँ ए बटे बी और इस सारे की घात एम, क्योंकि दोनों की घात एक जैसी है। अब क्वेश्चन नंबर वन देखिए क्या है, मान ज्ञात कीजिए। फर्स्ट पार्ट देखिए दिया गया तीन की घात माइनस दो। तो देखिए इसके लिए हमने अभी ये नियम पढ़ा था, ए की घात माइनस एम बराबर एक बटे ए की घात एम, कि अगर घात माइनस में हो तो उसे प्लस के करने के लिए हम क्या करेंगे, उसे एक के बटे में लिखेंगे, एक बटे ए की घात एम, तो जो घात है वो प्लस की हो जाएगी। तो इसी तरह यहाँ पर भी देखिए तीन की घात क्या है, माइनस दो, इसकी घात माइनस में तो इसे प्लस की करने के लिए, घात को प्लस का करने के लिए हम क्या करेंगे, इसे एक के बटे में लिखेंगे, तो एक बटे तीन की घात दो, तो अब जो घात है वो प्लस की हो जाएगी। अब देखिए तीन की घात दो का मतलब क्या है कि तीन को दो बार गुणा करेंगे, तीन गुणा तीन, तो एक बटे तीन को तीन से गुणा करेंगे क्या आएगा? नौ। तो आंसर क्या आया? एक बटे नौ। अब सेकंड पार्ट देखिए दिया गया है माइनस चार की घात माइनस दो। अब यहाँ पर आधार माइनस चार है और इसकी घात क्या है? माइनस दो। तो देखिए घात माइनस में है, तो प्लस में करने के लिए इसे हम क्या करेंगे? एक के बटे में लिख लेंगे। तो एक बटे में माइनस चार और जो इसकी घात है माइनस दो वो प्लस की हो जाएगी, यानी प्लस के दो हो जाएगी। तो इसे कैसे लिखेंगे? एक बटे माइनस चार की घात दो। तो देखिए एक बटे माइनस चार की घात दो का मतलब है कि माइनस चार जो है दो बार गुणा हो रहा है, तो माइनस चार गुणा माइनस चार, तो माइनस चार को दो बार लिखेंगे। तो एक बटे, अब देखिए इन्हें गुणा करेंगे, माइनस को माइनस से गुणा करेंगे तो प्लस होता है, माइनस को माइनस से गुणा करा प्लस, तो चार को चार से गुणा करेंगे चार चौके सोलह, यानी प्लस के सोलह आएगा। तो आंसर क्या आया? एक बटे सोलह। अब थर्ड पार्ट देखिए दिया गया है एक बटे दो की घात माइनस पाँच। तो देखिए एक बटे दो, इस सारे की घात जो है माइनस पाँच है, यानी एक की घात भी माइनस पाँच है और दो की घात भी क्या है? माइनस पाँच। तो मैं इसे ऐसे लिख सकती हूँ, एक की घात माइनस पाँच बटे दो की घात माइनस पाँच। अब देखिए इन दोनों की घात जो है माइनस में, एक की घात भी माइनस में, दो की घात भी माइनस में, तो इनकी घात को प्लस में करना, तो कैसे करेंगे? देखिए जब अंश को हर में ले जाते हैं या हर को अंश में ले जाते हैं तो घात का निशान जो है बदल जाते हैं। अगर घात माइनस की है तो प्लस की हो जाती है और अगर प्लस की है तो माइनस की हो जाती है। तो देखिए इन दोनों की घात जो हमें प्लस की करनी है, तो ये जो एक है इसे हम हर में ले जाएंगे और ये जो दो है इसे हम अंश में ले जाएंगे, तो इनकी घात जो है प्लस की हो जाएंगी, निशान बदल जाएंगे इनकी घात के। तो देखिए एक को मैं नीचे हर में ले जाती हूँ तो एक की घात क्या हो जाएगी? प्लस की, तो एक की घात पाँच। और ये जो हर में दो की घात माइनस पाँच है, इस दो को जब मैं ऊपर अंश में ले जाऊँगी तो इसकी घात भी प्लस की हो जाएगी, तो दो की घात पाँच। तो जब अंश को हर में ले जाते हैं और हर को अंश में ले जाते हैं तो घात के निशान बदल जाते हैं। यहाँ घात माइनस की थी तो वो प्लस की हो गई, अगर प्लस की होती तो वो माइनस में हो जाती। अब देखिए दो की घात पाँच का मतलब है कि दो पाँच बार गुणा हो रहा है, यानी दो को पाँच बार लिखेंगे तो दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, और बटे में क्या है? एक की घात पाँच, यानी एक पाँच बार गुणा हो रहा है तो एक को पाँच बार लिखेंगे, एक गुणा एक गुणा एक गुणा एक गुणा एक। तो गुणा कर लीजिए, देखिए दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह दूनी बत्तीस, बटे में क्या है? एक को एक से गुणा करेंगे क्या आएगा? एक आएगा। अब बत्तीस बटे एक को हम कैसे लिख सकते हैं? बत्तीस। तो आंसर आया बत्तीस। तो ये था क्वेश्चन नंबर वन। आज इस वीडियो में हमने क्वेश्चन नंबर वन सोल्व करा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thank you.